Welcome in our channel education hub for all. आप लोगों का फिर से बहुत बहुत अभिनंदन आप लोगों के अपने channel education hub for all में। तो हम लोगों का आज परीक्षा मंथन का जो है लक्ष्य 5 2020, उसका हम लोग थर्ड सीरीज करने जा रहे हैं। थर्ड लेक्चर आज हम लोगों का होगा। ये आपका राष्ट्रीय से ही है, नेशनल करंट अफेयर ही है। तो हम लोग अब स्टार्ट करेंगे परीक्षा मंथन लक्ष्य 5 2020। अतिरिक्तांक है ये, करंट अफेयर्स वार्षिकांक जो हम लोग पढ़ने पढ़ रहे हैं अभी, ये करंट है। और जो नए हैं वो सब्सक्राइब कर लेंगे ताकि आपको वीडियो समय पे उपलब्ध हो सके। और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, इससे फ़ायदा आपको होगा क्या, तो जो भी वीडियो अपलोड होगी आप तक तुरंत पहुंच जाएंगी, जो भी अपडेट होगा आप तक तुरंत पहुंचेंगी। और हाँ, लाइक और कमेंट जरूर करें। लाइक करने से प्रोत्साहन मिलती है ताकि वीडियो बनाने में एक एनर्जी सी मिलती है। और हाँ, ये वीडियो मेरा एक कोशिश है, मेरी एक कोशिश है कि वैसे छात्र जिनके पास सारे मटेरियल व्यवस्था नहीं हो पाते हैं या सुदूर क्षेत्र में रहते हैं, ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, उनके लिए मेरी एक कोशिश है वैसे सभी छात्र छात्राओं के लिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का हमारा लेक्चर 3 परीक्षा मंथन लक्ष्य 5 2020। तो सबसे पहले हम लोग देख चुके थे, क्या देखे थे हम लोग सेकंड में, चूँकि मैं आर्थिक सर्वेक्षण डाला था वो इम्पोर्टेंट के दृष्टि से, अब हम लोग सीरीज से चलेंगे, कंटिन्यू पेज बाय पेज। तो राष्ट्रीय में हम लोग देखे थे कि प्रधानमंत्री द्वारा जो स्वतंत्रता दिवस पे घोषित कुछ प्रमुख योजनाएं थे, जैसे कि राष्ट्रीय digital mission, project dolphin, project lion, one sun one world परियोजना, ठीक है, तो इसको हम लोग देखे थे। और जम्मू कश्मीर में अब जो हिंदी उर्दू समेत 5 भाषा जो हो गई है वहाँ की, वहाँ तक हम लोग देख चुके हैं फर्स्ट लेक्चर में। आप देख लेंगे ये वीडियो आपको चैनल पे जाके भी आप देख सकते हैं, यूट्यूब पे भी देख सकते हैं, आपको वो मिल जाएगी फर्स्ट। उसको अब रेगुलर कर रहे हैं हम लोग। तो अब जो इसमें है उसके बाद नेक्स्ट सृजन। सृजन क्या है उसके बारे में जानते हैं हम लोग। सृजन 14 अगस्त 2020 को रक्षा मंत्री के रक्षा मंत्री ने उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए ऑनलाइन पोर्टल है जिसका नाम क्या है, सृजन है। किसको बढ़ावा देने के लिए, तो रक्षा मंत्री ने रक्षा उत्पादन को, ओके, रक्षा उत्पादन को कब, तो 14 अगस्त 2020 को।
सृजन लॉन्च किया है। गौरतलब है कि इस पोर्टल में उन वस्तुओं को प्रदर्शित किया जाएगा जो वर्तमान में भारतीय रक्षा उद्योग द्वारा आयात किया जा रहा है। इस पोर्टल पे क्या दिखाया जाएगा? तो वो जो वर्तमान में भारत में क्या किया जा रहा है, आयात किया जा रहा है, वो इस उन सारी वस्तुओं को प्रदर्शित की जाएगी। मुख्य बिंदु क्या है इस सृजन की? तो रक्षा मंत्रालय ने आईआईटी और रक्षा सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के साथ दो समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। यह योजना भारत को अन्य देशों से आयात करने के बजाय अपने खुद से बनाने के लिए अपने तकनीकों का यूज करके प्रोत्साहित करने का काम किया है। यह संयुक्त उद्यमों के माध्यम से प्राप्त किया जाना है। इस योजना के अनुरूप निम्नलिखित समझौते पर हस्ताक्षर हुई है। क्या है? इस पोर्टल के शुभारंभ के दौरान गोवा गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान गोवा के साथ कृत्रिम बुद्धिमत्ता, कंप्यूटेशनल क्षेत्र की गतिशीलता और इंटरनेट ऑफ थिंग्स जैसे क्षेत्रों में सहयोग के लिए समझौता पर ज्ञापन समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है, जिसमें कौन? तो B E L M and I I T Kanpur के मानव रहित हवाई अड्डों या हवाई वाहनों को विकसित करने के लिए एक समझौता पर समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है। दूसरा क्या है? Mazagon dock shipyard <coughs> dock ship builders limited ने एस एस के क्लास सब सब सबमरीन्स के स्वदेशी ओवरहॉलिंग के लिए मेधा सर्वो ड्राइव्स प्राइवेट लिमिटेड के साथ एक समझौता ज्ञापन पे हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, इसे भी देख लेंगे आप, लेकिन ये स्वच्छता सर्वेक्षण वाला जरूर देखेंगे अच्छे से। 2020 केंद्र सरकार ने स्वच्छता स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के नतीजे घोषित कर दिए हैं, जिसमें इंदौर लगातार चौथे बार, पिछले साल भी यही था, उसके पिछले भी था, लगातार चौथे बार इंदौर को सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है। वहीं गुजरात का सूरत जो है, सूरत और महाराष्ट्र का नवी मुंबई दूसरे तीसरे नंबर, सूरत दूसरे नंबर पे है और महाराष्ट्र का नवी मुंबई तीसरे नंबर पे है। बहरहाल देश में साफ सफाई, साफ शहर ही नहीं, गंदे शहर की भी <clears throat> सर्वेक्षण की गई है। बिहार की राजधानी पटना स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 के नतीजों में सबसे निचले पायदान पे है। आप कह सकते हैं सबसे गंदे शहर में आपका शहर पटना है बिहार में। यहाँ हम देखते हैं क्या 10 छोटे बड़े गंदे शहर को भी देखते हैं। स्वच्छता सर्वेक्षण 2020 को दो श्रेणी यानी 10 लाख से ज़्यादा वाले शहर और 10 लाख से कम आबादी वाले शहर के आधार पर विभाजित किया गया है। तो 10 लाख से ज़्यादा की जनसंख्या वाले शहर में कौन? पटना बिहार एक नंबर पे है गंदे शहर में, पूर्वी दिल्ली दो नंबर पे है, चेन्नई तीन नंबर पे है, कोटा चार नंबर, चार भी चार से पाँच आपको याद रखना है फैक्ट्स।
और पाँचवें नंबर पर उत्तर दिल्ली है और लास्ट में दसवें पायदान पे है फरीदाबाद, हरियाणा। ओके, आप चाहे तो सबको लिख सकते हैं, लेकिन कम से कम पाँच और लास्ट का पहला और लास्ट का बीच का पाँच याद रखना है। दस लाख से कम जनसंख्या वाले शहर में भी गया ही है, बिहार ही है। फर्स्ट गया है, सेकंड बक्सर है, थर्ड पंजाब है, अबोहर, वहाँ अबोहर पंजाब में है, और फोर्थ फिर भागलपुर है, फिफ्थ फिर भाग, बिहार ही है परसा बाजार, सिक्स आ गया है मेघालय का शिलोंग, और सबसे लास्ट है सहरसा बिहार। ओके, भारत ने विश्व का सबसे बड़ा सोलर ट्री, ये भी इम्पोर्टेंट है, सोलर ट्री को विकसित किया है। विज्ञान और प्रौद्योगिकी, प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत काम करने वाले C S I R C M I R ने दुनिया का सबसे बड़ा सोलर ट्री विकसित किया है। इस ट्री की वार्षिक स्वच्छ और हरित ऊर्जा उत्पादन करने की क्षमता बारह हज़ार से चौदह हज़ार इकाई तक है। अब देख लें इसकी कुछ मुख्य बिंदु। मुख्य बिंदु क्या है इसकी, तो सोलर ट्री को इस तरह से डिजाइन किया गया है कि प्रत्येक सोलर फोटोवोल्टाइक पैनल को अधिकतम एक्सपोजर प्राप्त हो। प्रत्येक ट्री में कुल पैंतीस सौर पीवी पैनल हैं, जो पैनल लगे रहते हैं ट्री में पैंतीस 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 हैं, और प्रत्येक पैनल में तीन सौ तीस वाट बिजली उत्पन्न करने की क्षमता है। सोलर ट्री की कीमत सेवन पॉइंट फाइव लाख रुपए है। इच्छुक एमएसएमई या अक्षय ऊर्जा आधारित ग्रिड विकसित करने के लिए प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा संरक्षा पीएम कुसुम के साथ गठबंधन कर सकते हैं। उपयोग सोलर ट्री को मूल्य अस्थिर जीवाश्म ईंधन के विकल्प के लिए कृषि के साथ जोड़ा जा सकता है। एक सोलर ट्री दस से बारह टन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को कम कर सकता है। साथ ही इन वृक्षों से अधिशेष ऊर्जा को ऊर्जा ग्रिड को भेजा जा सकता है। ओके, तो ये परीक्षा मंथन का आपका पेज नंबर चार है और मैं छोटा वीडियो इसलिए बनाता हूँ ताकि आपको रिवीजन करने में प्रॉब्लम ना हो और क्विक रिवीजन आप कभी भी कहीं भी कर सकते हैं। चलिए बाय बाय, टेक केयर। और जो भी नए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर देंगे और लाइक comment ज़रूर करें, जिससे प्रोत्साहन मिलती है वीडियो को बनाने में। चलिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान से पढ़ें, समय का उपयोग करें। और परीक्षा में बहुत कम समय रह गई है।